स्वागते दोस्तों आप सुभी को टिकिराच यूट्यूब चैनल पर आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने रेड्मी 2 प्राइम या फिर किसी भी शाओमी मुबाइल में यदि आपका होट स्पोट और वाइफाई काम नहीं कर रहा है और इसमें कनेक्ट करने के लिए आपको प्राबलम आ रहा है तो कैसे आप इसे फिक्स कर सकते हैं इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा वीडियो के साथ बने रही है साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाईए और इस वीडियो को एक लाइक अभी के अभी क या फिर करते वक्त Church नहीं हो पाता है या फिर के लिए hot spot हम 강पते हैं यहां पर दूसरी डिवाइस में नहीं हो पाता है और यहाँ पर भी बहुत सारे जो आमें problem शो रहता है तो इसे हम की ऐसे fix कर सकते हैं इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा step by step बताऊंगा तो वीडियो के साथ बने रहीएगा और साथ ही साथ दोस्तो हमारी चैनल को subscribe कर लिजेगा ठीक है यहाँ पर मैं दोस्तो कम से कम आपको एक दो तीन चार पाँच solution बताऊंगा पाँच solution बताऊंगा जिसके मदद से आपका problem definitely solve होगा सबसे पहला solution है दोस्तो आप अपना mobile को एक बार restart कर लिजेगा switch off करके switch on कर लिजेगा और उसके बाद में दोस्तो आपका wifi और hotspot को एक बार connect करके देखिएगा काम करता है कि निए ठीक है कभी कभी mobile restart करने पर बहुत सारे problem solve हो जाता है problem solve हो जाता है तो सही बात है नहीं होता है कोई दिकत नहीं है उसके बाद second step आपको अपना mobile का settings पर जाना है और यहाँ पर दोस्तों आपको ढूनना है आपका mobile में more पे चले जाएगा more पे चले जाने के बाद में आपको airplane mode को एक बार own कर देना है अभी airplane mode को ओन करने के बाद में आपका जो है network completely guy up हो जाएगा उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर network जो है दोबारा आपको airplane mode को off कर देना है अभी off करने के बाद में दुबार आपका network completely आजाएगा, ठीक है, उसके बाद में एक बार hotspot और wifi को connect करके देखे, काम करता है कि नहीं, काम कर जाता है, सही बात है, काम नहीं करता है, कोई दिक्कत नहीं, third step में आपको बताऊँगा, और यह third step जो है दोस्तो, third step के जरिये से आपको problem definitely solve होना जाएए, 100%, यहाँ पर आपको third problem के आए, third solution आपको settings पर जाना है, more पर चले जाएए, more settings पर, network setting reset पर चले जाएए, अभी यहाँ पर आप देख सकते है, wifi, आपका wifi, जो के hotspot भी wifi के अंदर में ही आता है, ठीक है, और आपका mobile data और Bluetooth का आपका option दिया गया, आ आपको एकदम नीचे आपको देखने के लिए मिल रहा होगा reset settings, तो इसके उपर आपको click करना है, और आपका यहाँ पर जो भी आपका password है, वो आपको screen पर भर देना है, तो यहाँ पर OK button पर click कर देना है, तो आपका network settings has been reset, तो आपका यहाँ पर wifi और hotspot का settings जो है, वो reset हो अब दोस्तों जाके आप अपना wifi को on कीजिए, hotspot को on करके आप connect करने का try कीजिए, आपका problem definitely solve हो जाना चाहिए, ठीक है, यह तीन करने के बाद में definitely आपका problem solve हो जाना चाहिए, by any chance इरिया आपका problem फिर भी fix नहीं हो पा रहा है, तब आप जो है settings पे चले जाए, और एकदम launcher, SYSTM system launcher, इसके ओपर click करके storage में चले जाए, और clear data में click करके, clear all data पे click करके ok करतीजिए, यह करने के बाद में दोस्तों आपको वापस जाना है, वापस सली जाए और mobile को एक बार restart कर लिजएगा, और check कीजिए आपका wifi और hotspot काम करता है कि नहीं, काम आपका definitely कर जाना चाहि hotspot पे, आपका bluetooth नहीं, आपका hotspot और wifi पे, तब आपको क्या करना है, last option एक है दोस्तों आपको, एक बार अपना mobile जो है, about phone पे चले जाए और system update एक बार check कीजिए, कभी कभी क्या आता है कि दोस्तों हम अपना mobile में system update आया हुआ रहता है, आप देख सकते हैं, यहाँ पर system के लेना है, ठीक है, यह update नहीं करने पर भी हमें अपने network में, wifi में, hotspot में problem बहुत आता है, तो यह update करने के बाद में दोस्तों आपका definitely problem जो है, solve हो जाएगा, दोस्तों उमीद करता हूँ, आपको वीडियो पसंद आया होगा, thanks for watching.